बागली नगर परिषद चुनाव के बाद बागली से भाजपा विधायक पहाड़ सिंह कनौजे और उनके समर्थकों ने अपने ही पूर्व मंत्री दीपक जोशी के खिलाफ नारे लगाए हैं। यह विरोध प्रदर्शन नगर परिषद चुनाव को लेकर हुआ। उधर पूर्व मंत्री समर्थकों ने विधायक के इस रुख पर नाराजगी जाहिर करते हुए उनके पोस्टर पर कालिख पोती और पुतला फूंका। बता दें, सोमवार को बागली में नगर परिषद के लिए मतदान हुआ। नगर परिषद चुनाव में भाजपा से अधिकृत प्रत्याशी सीमा कमल यादव ने जीत हासिल कर 15 में से 11 वोट प्राप्त किए। बताया जा रहा है, यहां से भाजपा से बागी होकर कल्पना अमोल राठौर ने निर्दलीय नामांकन दाखिल किया, जिन्हें चार वोट मिले। वे पूर्व मंत्री दीपक जोशी की समर्थक बताई जा रही हैं। इनके नामांकन से बागली में चुनाव की स्थिति बनी। इसी बात से नाराज विधायक ने समर्थकों के साथ पूर्व मंत्री जोशी के खिलाफ विरोध जताया। सूत्रों की माने तो पूर्व में पहाड़ सिंह जोशी के ही समर्थक रहे हैं। मामले को लेकर बागली विधायक कनौजे से संपर्क करना चाहा तो उनका मोबाइल बंद मिला। बागली मेरे पिताजी की कर्मभूमि रही है। बागली और जोशी जी एक दूसरे के पर्याय रहे हैं। बागली स्वच्छता की राजनीति का केंद्र भी रहा है और मैं स्वयं बागली से 2003 से 2008 तक विधायक रहा हूं। अभी नगरीय निकाय के चुनाव चल रहे थे, उसमें बागली नगर पंचायत का चुनाव आज संपन्न हुआ। बागली नगर पंचायत के पार्षद से लेकर अध्यक्ष के चुनाव में मेरी कोई भूमिका नहीं थी, लेकिन आज अध्यक्ष का चुनाव हुआ तो भाजपा द्वारा अधिकृत प्रत्याशी के रूप में सीमा कमल यादव को खड़ा किया गया। उनके विरुद्ध भाजपा की ही पार्षद कल्पना अमोल राठौर चुनाव लड़ रही थीं। अमोल राठौर पूर्व में नगर पंचायत के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। कुछ लोगों को लगा कि अमोल राठौर को मैंने खड़ा किया। मैंने अमोल के फोन पर व उनके साथियों को कोशिश भी की थी कि चुनाव ना लड़ें और भाजपा के अधिकृत प्रत्याशी को समर्थन दें, लेकिन बात बनी नहीं और चुनाव संपन्न हुए। सीमा कमल यादव विजयी हुई। विजय के बाद गर्मजोशी के मुझे लगता है कि कुछ लोगों को यह लगा कि मैंने इसमें निगेटिव भूमिका अपनाई है, इसलिए उन्होंने नारेबाजी की है। मैं जब उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलूंगा तब पूछताछ करूंगा कि क्या कारण रहा कि आपने इस प्रकार का काम किया। इस मामले में पार्टी स्वयं निर्णय लेगी। इधर भाजपा जिला कार्यालय के सामने शाम को पूर्व मंत्री दीपक जोशी के समर्थकों ने बागली विधायक का पुतला फूंका और कार्यालय के सामने लगे पोस्टर पर पहाड़ सिंह के फोटो पर कालिख लगा दी। इस दौरान जोशी के समर्थकों ने विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। Bureau report, Virat 24 news.
अगली नगर पंचायत के पार्षद से लेकर अध्यक्ष के चुनाव तक मेरी भूमिका किसी प्रकार की नहीं रही, ना मैंने प्रत्याशी चयन में कोई भूमिका थी या प्रचार में कोई भूमिका थी, मेरी किसी प्रकार की भूमिका नहीं थी। कुछ लोगों को ये लगा कि अमोल राठौर को मैंने खड़ा किया। मैंने अमोल के फ़ोन पर अमोल के साथियों को कोशिश भी की थी कि वो चुनाव न लड़े और भारतीय जनता पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी को समर्थन दे, लेकिन बात बनी नहीं और चुनाव संपन्न हुए। अमोल राठौर को चार वोट मिले, कमल यादव को ग्यारह वोट मिले, कमल यादव विजय हुए। विजय उपरांत कई गर्म जोशी में मुझे लगता है कि कुछ लोगों को ये लगा कि मैंने इसमें निगेटिव भूमिका अपनाई है, इसलिए उन्होंने कुछ नारेबाजी की है। विधायक ने किस परिप्रेक्ष्य में नारा लगाया है, मैं एक बार उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलूंगा, पूछूंगा कि क्या कारण रहा जिसमें आपने इस प्रकार का काम किया।